आज CorporateRadar में हम बात करेंगे Hester Biosciences की। 1987 में शुरू हुई हेस्टर बायो देश की सबसे बड़ी एनिमल हेल्थ केयर कंपनी और दूसरी देश की पोल्ट्री Vaccine प्रोड्यूसर है। 30 से ज़्यादा देशों में कंपनी का ग्राहक के ग्राहक मौजूद है, तो कामकाज उनका बाहर भी काफ़ी बड़ा है। 27 दिसंबर को ICAR-NIHSAD ने पोल्ट्री में H9N2 स्ट्रेन से फैलने वाले Bird Flu के लिए Vaccine बनाने की टेक्नोलॉजी कंपनी को ट्रांसफर की है। कितनी अहम है ये डेवलपमेंट और किस तरीके के मौजूदा डिमांड ट्रेंड है, ये जानने की कोशिश करेंगे। कंपनी का आगे रोड मैप और 2023 के लिए आउटलुक। चलिए चलते हैं कंपनी के CEO and MD Rajiv Gandhi हमारे साथ शो में जुड़ रहे हैं। मिस्टर गांधी, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आपका। पहले तो सर ये जो रीसेंट डेवलपमेंट है इसके बारे में बताइए, इसका क्या मायने है कंपनी के लिए, किस तरीके की अपॉर्चुनिटी होती है और ये Vaccine पोल्ट्री के लिए किस तरह से यूज आएगी और इसका रेवेन्यू पोटेंशियल क्या होगा?
एवियन इन्फ्लुएंजा जो पोल्ट्री में ये डिजीज है, इंडिया में पहली बार 2002-2003 में डिटेक्ट की गई थी और धीरे-धीरे वो बढ़ते गया, इनके इंसिडेंसेस बढ़ते गए साल पर साल। बीच में एक दो बार ऐसे हुआ था, मेजर आउटब्रेक भी आ गए थे तीन साल पहले, पोल्ट्री इंडस्ट्री को काफी नुकसान हुआ था। उस टाइम पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का रूल था कि जहाँ पर भी ये आउटब्रेक हो, बर्ड्स स्लॉटर कर दी जाए, कर दी जाए और वैक्सीनेट ना करे, वो उनकी पॉलिसी थी। लेकिन सब पोल्ट्री फार्मरों, सब लोगों ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंटेशन किया कुछ महीनों पहले और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये तय किया है कि H nine N two low pathogen avian influenza का Vaccine चालू कर दे और गवर्नमेंट ने ही ये Vaccine डेवलप किया है। क्या, क्योंकि मैंने कहा 2002 से ये डिजीज आते जा रहा है। ये डिजीज बड़ा इंपॉर्टेंट डिजीज है पोल्ट्री के लिए, क्योंकि अगर ये डिजीज <clears throat> पोल्ट्री फार्म में आता है तो वैसे पाँच छह परसेंट मॉर्टेलिटी से शुरू होता है और अगर प्रॉब्लम हो तो ये मॉर्टेलिटी काफी हद तक बढ़ सकती है। लेयर प्रोडक्शन, एग प्रोडक्शन पचास से साठ टका तक ड्रॉप हो जग, हो सकता है। तो ये पोल्ट्री इंडस्ट्री को बहुत बहुत बड़ा नुकसान है अगर ये एवियन इन्फ्लुएंजा का अगर आउटब्रेक आया तो। अभी गवर्नमेंट ने जो अभी पॉलिसी अभी अपनाई है, Vaccine उन्होंने बनाई है आईसीआर थ्रू द्वारा और हमें टेक्नोलॉजी सेल की है, तो हम ये Vaccine एक साल में शुरू कर देंगे। हमारा ये मानना है कि ये Vaccine का टोटल पोटेंशियल करीबन थर्टी टू सिक्सटी करोड़ का है सालाना, और जैसे जैसे भी आउटब्रेक होते जाएँगे उस तरफ से ये Vaccine का इस्तेमाल होगा। और ये Vaccine की जो इम्यूनिटी रहती है वो करीबन छह महीने तक रहती है, तो लेयर में हर छह-छह महीने में देना पड़ेगा रिपीटेड। तो ये है इसका पोटेंशियल और ये हिस्ट्री कैसे ये एवियन इन्फ्लुएंजा डिजीज और Vaccine का हुआ है इंडिया में ये सब।
ऑल राइट, तो यहाँ पर आप इतना इसका रेवेन्यू पोटेंशियल देखते हैं जैसा आप बता रहे हैं। सर, Q2 में मैं नंबर्स देख रही थी, एनिमल हेल्थ केयर सेगमेंट ने 140% ग्रोथ दिखाई है, बहुत जबरदस्त और स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है। ये क्या कंटिन्यू होगी आगे भी? आउटलुक क्या लग रहा है एनिमल हेल्थ केयर सेगमेंट पे पर्टिकुलरली, मोमेंटम कंटिन्यू होने की उम्मीद है सर?
एनिमल हेल्थ केयर जो सेक्टर है, <clears throat> सब पूरे जो हेल्थ केयर का है, वैक्सीन्स और animal health care, animal health care <clears throat> vaccine से भी बड़ा उसका स्कोप है टर्नओवर का। तो ये सेक्टर हमारे लिए अभी बढ़ने ही वाला है। हमारी कंपनी हमने पहले Vaccine से शुरू किया और एनिमल हेल्थ डिवीजन लेट से हमने चालू किया है। इसके लिए अभी ये धीरे-धीरे मार्केट मतलब हमारा भी सेल आगे बढ़ रहा है। Animal health care will grow faster than the vaccine business in the years to come for sure.
Okay, तो एनिमल हेल्थ केयर डेफिनेटली यहाँ पे एक प्रॉमिसिंग सेगमेंट है और ग्रोथ बेटर होगी, आप इस पर उम्मीद कर रहे हैं। सर, मार्जिन्स की अगर मैं बात करूँ, वहाँ पर हमने थोड़ा सा डिक्लाइन देखा फ्रॉम 32% अगर एफ वाई ट्वेंटी वन से कंपेयर करें 26% आए और अभी डाउन होके सीधा अगर Q2 की बात करें तो 17% रह गए। क्या मार्जिन पिक्चर पर आप कहेंगे आगे किस तरीके के मार्जिन एक्सपेक्ट करें, क्या सस्टेनेबल नंबर होगा और आउटलुक क्या रखें हम 24 के लिए सर?
मार्जिन्स बढ़ाने की हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। लास्ट क्वार्टर्स में, लास्ट ईयर में जो मार्जिन्स कम हुए हैं, क्योंकि हमने काफी सेल्स टीम को बढ़ाने के लिए हमें इन्वेस्टमेंट किया हुआ है।
जी।
और एक चीज है, एनिमल हेल्थ प्रोडक्ट मार्जिन थोड़े कम रहते हैं Vaccine से, सो वो परसेंटेज में अगर आप देखा जाए तो वो ग्रॉस मार्जिन्स डेफिनेटली मतलब overall even cost of marketing ये वो उस हिसाब से थोड़े कम होते हैं। लेकिन ये प्रोडक्ट मिक्स का भी एक बड़ा आ, सा वो इम्पोर्टेंस होता है। हमारी यह कोशिश है कि हमारे मार्जिन्स जो भी थे अभी जो क्वार्टर है उससे अभी ज्यादा ही इंप्रूव होंगे और जो भी हमने हाई मार्जिन्स देखे हुए हैं बीते सालों में, हम उसी तरफ हम बढ़ रहे हैं और वी आर कॉन्फिडेंट कि हमारे मार्जिन्स अभी इंप्रूव ही होंगे, इससे अभी कम होने की कोई संभावना नहीं है।
यहाँ मार्जिन्स कम नहीं होंगे, आप बढ़ाने की जरूर कोशिश कर रहे हैं। सर क्या बैंड बता सकते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा डिफरेंस हो गया, एक टाइम पे 32% मार्जिन्स होते थे और आप ऑलमोस्ट आधे रह गए, तो अ, ये लेवल क्या रहेगा जो वो सस्टेनेबल है? क्या आप उम्मीद कर रहे हैं एफ वाई ट्वेंटी फोर में किस तरीके के मार्जिन्स आप अचीव कर पाएँगे?
We will definitely be able to achieve good margins. हमारे मार्जिन्स डेफिनेटली इंप्रूव रहेंगे। Uh, अगर मैं आप बैंड uh, की बात कर रहे हैं, गाइडेंस या फोरकास्टिंग की बात कर रहे हैं, all that I can say that last year से डेफिनेटली मच हायर रहेंगे। ये जो हमारा इस साल है उसमें भी अभी मार्जिन्स काफी बढ़ोतरी होने, होने की संभावना है और हम धीरे-धीरे उम्मीद कर रहे हैं कि हम एटलीस्ट 28 टू 30% तक तो हम इमीडिएटली आ जाए और उससे भी आगे हम अगर मार्जिन्स बढ़, बढ़ा सके।
तो 28 से 30% तक आप इमीडिएटली उम्मीद कर रहे हैं आ जाए, यानी साल के अंत तक ये नंबर्स और लेवल्स आप अचीव कर पाएँगे, ये आप कह रहे हैं sir. Okay sir, poultry health care not only in Q two but अगर हम first half of F Y twenty three की बात करें, रेवेन्यूज वहाँ पर डिक्लाइन हमने देखा है, उसकी क्या वजह थी सर और क्या आउटलुक है वहाँ पर?
yes. अ, हमारा जो, अ, एच वन के हमारे रिजल्ट्स थे, प्रेस नोट में भी हम, प्रेस नोट में भी हमने काफी, अ, डिटेल में हमने कवर किया था। पोल्ट्री इंडस्ट्री जो है इस वक्त थोड़े, अ, डिप्रेशनल कंडीशन से जा रही है क्योंकि फीड कॉस्ट बहुत बढ़ गया है। पोल्ट्री फार्मरों ने, अ, पोल्ट्री पॉपुलेशन थोड़ा कम कर दिया है। इसकी वजह से ये poultry population is going through a little bit of a stressful condition, but अभी लग रहा है कि सारी चीजें इंप्रूव हो रहा है और ये इंप्रूवमेंट के हिसाब से आगे जाके जो हम पहले हम सिर्फ पोल्ट्री वैक्सीन ही बेचते थे और पूरा हमारा रेवेन्यू सिर्फ पोल्ट्री वैक्सीन से आता था, हमें यह उम्मीद है कि ये साल में भी अभी पोल्ट्री जो परसेंटेज ड्रॉप हुआ है वो उसमें बढ़ेगा। लेकिन ओवरऑल हमारी कंपनी की अभी स्ट्रेटेजी यही है कि पोल्ट्री, लार्ज एनिमल सब में इक्वली अगर टर्नओवर हो तो कभी भी कोई भी एक भी कोई डिवीजन कम हो ज्यादा हो तो हमें इतना इंपैक्ट ना पड़े, क्योंकि अभी जो पोल्ट्री में ज्यादा हमारा रेवेन्यू आ रहा है तो वो कम हो रहा है तो ये बैलेंस शीट पे इसका इंपैक्ट देख रहा है। लेकिन ये हम इंपैक्ट पूरा स्प्रेड कर देंगे पोल्ट्री और ला-, लार्ज एनिमल। लेकिन to answer your question, poultry is again up for growth in this quarter and the next quarter.
Okay, तो यहाँ से इंप्रूव होगा, ग्रोथ होगी आप कह रहे हैं इन द कमिंग क्वार्टर्स, दोनों क्वार्टर्स यानी साल के अंत तक यहाँ पर हम ग्रोथ इस पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सर एक सवाल गवर्नमेंट की तरफ से जो उन्होंने शुरुआत की है पीपीआर डिजीज इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, इस पर क्या अपडेट है सर और किस तरीके का पोटेंशियल आपको यहाँ बिजनेस का मिलता है?
पीपीआर का टेंडर Hester Biosciences को मिला है। हम लोग 100% सप्लाई पीपीआर करेंगे।
जी।
अभी प्रोसेस ऑलरेडी चालू हो गई है सप्लाई के लिए। जनवरी फर्स्ट वीक से ये सप्लाई होगा। करीबन ये सप्लाईज चलेंगे दो साल तक चलेंगे और इसका टर्नओवर अप्रोक्सीमेटली 25 टू 35 करोड़ के बीच में होगा।
ये पूरा जो टेंडर क्वांटिटी है पीपीआर Vaccine के। सो ये हमारा फोरकास्ट है अगले दो साल में पीपीआर Vaccine का। हालांकि इसके पहले पीपीआर Vaccine का सेल इससे आधे से भी कम हो रहा था।
तो अब अब यहाँ पर सेल बेटर लग रहे हैं, प्रॉस्पेक्ट्स भी बेटर लग रहे हैं। एक साल में ये किक इन हो जाएगा आप कह रहे हैं, is that right sir?
Yes, it will go at the least double, more than double.
मैं आपसे एक्सपोर्ट मार्केट्स पर आपकी व्यू चाहूंगी, किस तरीके का ट्रेंड दिख रहा है for you, for the company, you know ये साल के एंड और अगला साल एफ वाई ट्वेंटी फोर में एक्सपोर्ट को लेकर क्या ग्रोथ आउटलुक है, वहां पर कितनी बढ़ोतरी की उम्मीद रखें?
एक्सपोर्ट्स में हमें लगता है कि हमारी काफी बढ़ोतरी होगी। हालांकि पास्ट क्वार्टर में कुछ कम हुआ था, लेकिन अभी लग रहा है कि एक्सपोर्ट बढ़ेगा। राइट now और भी एक चैलेंज हमारे लिए है अफ्रीकन कंट्रीज और South East Asian countries as well as Eastern European या सेंट्रल एशियन कंट्रीज, वहां पे because of वो जियोपॉलिटिकल सिचुएशन की वजह से डॉलर पेमेंट ये वो उसमें थोड़ा उनको प्रेशर है, इसके लिए हमारे ऑर्डर्स कम आ रहे हैं। लेकिन अभी ये खुल रहा है और एफएओ भी अभी पीपीआर टेंडर्स वापर, वापस उन्होंने शुरू कर दिया है और अभी वो लंपी स्किन डिजीज के भी टेंडर अभी उन्होंने चालू कर दिया है। ओवरऑल हमें लगता है दैट ये क्यू, क्यू फोर और नेक्स्ट ईयर का जो पहला क्वार्टर और दूसरा क्वार्टर होगा तब से काफी बढ़ोतरी होगी एक्सपोर्ट में। और तब तक हमारे अफ्रीकन जो हमारा प्लांट है टांजानिया में, वहां से भी हमारे रजिस्ट्रेशंस कुछ कंट्री में आ गए होंगे, तो लगता है क्यू वन अगले साल से हमारा एक्सपोर्ट काफी बढ़ेगा।
ओके, तो लंपी स्किन डिजीज आउटब्रेक के वजह से आप देख रहे हैं वहां पर एक्सपोर्ट बढ़ेगा, पर अभी जो थोड़ा कम हुआ उसका आपने वजह बताई सर। लेकिन पेट डिवीजन जो उस पर आपका एक फोकस था, वो एक एरिया था, हमने लास्ट टाइम भी बात की थी, उस पर क्या अपडेट है सर? किस तरीके के प्लान्स हैं वहां पर, कितना इन्वेस्टमेंट करेंगे, क्या आउटलुक लगता है इन टर्म्स ऑफ बिजनेस?
अब पेट डिवीजन सबसे हमारा नया डिवीजन है, छोटा डिवीजन है, करीबन तीन या चार महीने से हमने पेट डिवीजन चालू किया है। अगर आप मार्केट में भी कहीं पर भी जाएंगे, हमारे पेट प्रोडक्ट्स देखेंगे, packing quality, it is one of the best today of the products that are available. अगर आप पूरी वर्ल्ड वाइड मार्केट देखेंगे, वेस्टर्न मार्केट देखेंगे, एनिमल हेल्थ प्रोडक्ट्स जो मैंने कहा Vaccine से ज्यादा है और एनिमल हेल्थ प्रोडक्ट से भी ज्यादा पेट मार्केट है पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड में। अभी इंडिया में भी ये पेट का ये सब अभी बढ़ रहा है, तो हमारा यह मानना है कि ये पेट डिवीजन हमारा काफी अच्छी तरह से ग्रोथ होगा। ये पहला साल है तो मेरे पास अभी एग्जैक्टली फिगर्स नहीं है कि भाई परसेंटेज, वैसे देखा जाए तो सेकंड ईयर में काफी it should go three four times than what we do in this year as far as pet business is concerned, and we want to take it in a very scientific manner. आज की डेट में कई पेट कई पेट डॉक्टर्स उनको दवाई नहीं मिलती, जो ह्यूमन है दवाई है उनको वो पेट्स को देते हैं क्योंकि वो वो उस टाइप की दवाई पेट्स के लिए नहीं है। ये सब हम ध्यान में रखते हुए हमने स्पेसिफिक पेट के लिए दवाइयां हमने मैन्युफैक्चरिंग और मार्केटिंग किया है। तो इस हिसाब से हमें लगता है that we are here to revolutionise the pet industry and make a very big impact in the in this division for the country and in the pet uh, market overall.
Okay, तो यहाँ पर बहुत बड़ा स्कोप और अपॉर्चुनिटी आपको दिखती है। ऑफ कोर्स अभी काफी नया है, तीन चार महीने जैसे आपने कहा उसमें आप एंटर किए, बट साइंटिफिकली आप इसको ग्रो करना चाहते हैं और अपॉर्चुनिटी देखेंगे। Sure sir, capacity utilization levels कैसे है सर इस वक्त? कंपनी के कैपेक्स प्लान्स क्या होंगे, किस तरीके की कैपेसिटी एडिशन करेंगे, नए लॉन्चेस को लेकर क्या प्लान है और उसको कैसे फंड करेंगे सर?
Uh, हमने जो कैपेसिटी थी हमने ऑलरेडी हमने कैपेक्स कर दिया है और ये जो नया जो हमने कैपेक्स किया है वो अभी Q4 में uh, सब प्रोडक्शन में चला जाएगा और हमारी कैपेसिटी 50% बढ़ जाएगी जो अभी है उसके हिसाब से। तो काफी कैपेसिटी बढ़ोतरी हमारी हो जाएगी ये एक क्वार्टर में, जिसका इम्पैक्ट हमें नेक्स्ट नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर से मिलने मिलना लगेगा। तो अभी इस वक्त जो हम कैपेक्स करेंगे, इस वक्त तो हमने प्रोडक्शन पूरा कर दिया, अभी हम सोच रहे हैं कि हमारा आर एंड डी में हम और <clears throat> इन्वेस्टमेंट करें, आर एंड डी हम बढ़ाएं, क्योंकि अभी इंडिया में काफी काफी नए वैक्सीन्स, नई नई दवाएं, सब कुछ अभी बहुत गवर्नमेंट का, का भी काफी प्रोत्साहन है ये सब नई चीजों में जाने के लिए। तो हम अभी ये सोच रहे हैं कि हम आर एंड डी में भी एक इन्वेस्टमेंट करें और नए मॉलिक्यूल्स, नए वैक्सीन, नए फॉर्मुलेशन का हम अभी कुछ डिस्कवर करें और मार्केट में लाएं।
ओके, तो यहाँ पर फोकस होगा आर एंड डी में, आप और इन्वेस्टमेंट्स यहाँ करेंगे और ऑलरेडी कैपेसिटी की बात आपने की, उसमें इन्वेस्टमेंट्स हो चुके हैं, उससे आपकी कैपेसिटी 50% से और बढ़ जाएगी। इज दैट राइट सर? आपने यही कहा right?
Yes, yes.
Okay, all right sir, बहुत बहुत धन्यवाद हमें समय देने के लिए और हमें बताने के लिए किस तरीके का बिजनेस आउटलुक है कंपनी का आगे और ग्रोथ प्लान्स पर क्या है फोकस।